पूर्णात् पूर्णमुदच्यते। पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्य कृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवत् व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। नमः श्रीशङ्करानन्द गुरुपादाम्बुजन्मने सविलासमहामोह ग्राहग्रासैककर्मणे। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। पञ्चदशी ग्रंथ के ध्यानदीप प्रकरण है। इसमें थर्टी एट नंबर श्लोक का विचार हुआ। बार बार वेदांत का विचार करने पर भी तत्व का साक्षात्कार नहीं होता है प्रतिबंधक के कारण। इसको भगवान वार्तिकार सुरेश्वराचार्य ने भी निरूपण किया वार्तिक में। पुनः पुनर्विचारे भी त्रिविधा प्रतिबंध, तीन प्रकार का प्रतिबंध है। इसलिए तीन प्रकार का प्रतिबंधक के कारण तत्व को नहीं जान पाता है। थर्टी नाइन नंबर देखिएगा श्लोक। तानी एव वार्तिकानि उदाहरति।
उसी वार्तिक को ही यहाँ पर उदाहरण के रूप से दिखला रहे हैं। पंचदशीकार कहाँ से कहाँ तक? कुतस्तद ज्ञानम इत्यादिना भरतस्य ति जन्मभिर इति अंतेना, यहाँ तक। मतलब थर्टी नाइन नंबर श्लोक से लेकर के फोर्टी फाइव नंबर श्लोक, है ना? थर्टी फाइव ये थर्टी नाइन से लेकर के फोर्टी फाइव नंबर श्लोक पर्यंत ये है वार्तिक है। <clears throat> बृहदारण्यक के ऊपर जो वार्तिक है। तत्र तावत् पूर्वम अनुत्पन्नस्य ज्ञानस्य इदानीम उत्पत्तौ कारणम पृच्छति। भाई अनादिकाल से हम लगे हैं ज्ञान के लिए, ज्ञान नहीं हो पा रहा है, अब कैसे ज्ञान हो जाएगा? अनेक जन्मों में नहीं हुआ तो इस जन्म में काहे को ज्ञान होगा, है ना? ये कहने का अभिप्राय है। <clears throat> तो इस जन्म में ये ज्ञान हो रहा है तो कारण क्या है? मतलब प्रतिबंधक का क्षय होने पर ज्ञान हो जाता है। कोई साधन में लगा है और प्रतिबंधक हट गया तो साधन से ज्ञान हो जाता है, ज्ञान ज्ञान रूपी फल। कुतस्तद ज्ञानामिति चेत तद्धि बंध परिचयात् असावपि च भूतो वा भावी वा वर्तते थवा। पढ़िए। थर्टी नाइन नंबर में। वो कहते हैं ये वार्तिक है भी वार्तिक है। कुतस्तद ज्ञानम इति चेत, वो ज्ञान कैसे हो जाता है? इतने समय से लगे हैं तो अब कैसे ज्ञान हो जाता है? तो ऐसा यदि कहे पूछे कोई तो बोलते तधिबंध परिचयात, वो ज्ञान हो जाता है ना बंध परीक्षा, बंध का अर्थ प्रतिबंधक है ना। मैं ब्रह्म हूँ, अहम अस्मि पर ब्रह्म, ऐसा ज्ञान।
सर्वम खलुइदम ब्रह्म, सारा जगत ब्रह्म रूप है और और वही मेरा वास्तविक स्वरूप है। यह ज्ञान इसलिए नहीं हो पाता है क्योंकि ये तीन प्रकार का प्रतिबंधक है। ये कह रहे यहाँ पर, असो अपिच भूतो वा भावी वा वर्तते अथवा अथवा को छोड़ दीजिए, ये जोड़ दीजिए अथवा अथवा। वर्तते कहने से वर्तमान। कुछ तो प्रतिबंधक बताएँगे आगे, सब तीनों का बताएँगे। भूत प्रतिबंधक, भावी मतलब आगे होने वाला, अभी प्रतिबंधक नहीं है, आगे प्रतिबंधक हो जाता है है ना। जिसमें घर छोड़ा उसमें तो प्रतिबंधक नहीं तो रहा, घर छोड़ने के बाद भी कभी कभी प्रतिबंधक हो जाता है, माया पकड़ लेती ना। <laughs> क्योंकि ये बड़ा विलक्षण कह रहे, वर्तमान प्रतिबंधक को तो समझ में आता है। मान लीजिए वर्तमान प्रतिबंधक बाँध है, बाँध बाँध जल को रोकने वाला बाँध है ना, वो सामने बाँध है तो जल नहीं आता है नीचे, बाँध जब हट जाता है तो जल नीचे आ जाता है, ये तो समझ में आता है <clears throat> है ना। लेकिन भूत प्रतिबंधक भावी मतलब आगे प्रतिबंधक होने वाला है, बहुत लोगों के विश्वास नहीं होता ना, अरे अभी प्रतिबंधक नहीं तो आगे भी नहीं होगा। <laughs> लेकिन अभी प्रतिबंधक नहीं है तो आगे भी प्रतिबंधक हो सकता है, ये बात समझ में सबको नहीं आती है। इसलिए भगवान वार्तिकार ने कहा नहीं, वर्तमान जैसे प्रतिबंधक है इसी प्रकार भूत प्रतिबंधक भी होता है और भावी जो प्रतिबंधक आगे होने वाला प्रतिबंधक वो भी हो जाता है, है ना। <clears throat> इसलिए ज्ञान में ये तीन प्रतिबंधक होते हैं और उसमें श्रुति भी प्रमाण है। ये जो प्रतिबंधक तीन प्रकार की है, प्रतिबंधक तीन प्रकार है, इसमें श्रुति भी होती है, आगे बताएँगे। थर्टी नाइन नंबर में टीका देखो, प्रश्न पूछा ना, कुतस्तद ज्ञानम इति चेत, वो ज्ञान कैसे हो जाता है? उत्तर दिया बंध परिचया तत्, तत् करने से ज्ञान। बंध मतलब यहाँ पर प्रतिबंध, बधना आती इति बंध, जो रोग दे कार्य को उसको कहते हैं बंध, प्रतिबंध दिया, इसलिए बंध प्रतिबंध। तस्य परिचयात षष्ठी तत्पुरुष समास, बंधस्य परिचय बंध परिचय, तस्मात् बंध परिचयात्। सोपि प्रतिबंधो भूत भावी वर्तमानश्च। वर्तते वर्तमान ले लो। इति त्रिविध इत्याह असौपि। असौ कहने से प्रतिबंध, ये प्रतिबंधक है वो तीन प्रकार के है। भवतु एवं त्रिविध प्रतिबंध तथा किम, भाई तीन प्रकार का प्रतिबंधक हो उससे क्या होता है? मतलब इसमें कोई प्रमाण नहीं है, ये कहना चाहता है। बोलते हैं ऐसा नहीं, श्रुति में वेद में भी कहा गया है कि प्रतिबंधक होता है। कारण होने पर भी प्रतिबंधक यदि हो जाए तो कार्य नहीं हो पाता है, ये बोलते हैं यहाँ पर। तो श्रुति का प्रसंग से इस बात को समर्थन करते हैं। फोर्टी नंबर श्लोक देखिएगा। अधीत वेद वेदार्थो प्यत एव न मुच्यते हिरण्यनिधिदृष्टान्ता दिदमेव हि दर्शितम्। पढ़ो महाराज। कहते हैं कि अधित वेद वेदार्थो, अधित वेद पदार्थ ये न, जिसने वेद को पढ़ लिया, वेद के अर्थ को भी जान लिया, है ना, तब भी वो बंधा हुआ रहता है। <laughs> अतएव न मुच्यते, अतएव का अर्थ प्रतिबंधात। प्रतिबंधक यदि हो, है ना, शब्द शब्दार्थ को जान भी लिया तब भी ज्ञान अभिव्यक्त नहीं होता है। हम्म, वेद का अर्थ यहाँ पर उपनिषद ले लो, वेद का यहाँ पर उपनिषद है, मतलब जिसने उपनिषद को पढ़ लिया, है ना, और भली प्रकार से विचार कर भी लिया, उसको शब्द के अर्थ का ज्ञान हो भी गया, अच्छा प्रवचन भी करता है वो, लोग उसको विद्वान भी समझते हैं, ज्ञानी समझते हैं, है ना, पद प्रतिष्ठा में भी हो, भक्त वगैरह भी हो, मान लो सब, और क्या क्या मुक्त न्याय से, <clears throat> तो अब भी यदि प्रतिबंधक हो तो उनको ज्ञान नहीं होता है, बंधन से छूटता नहीं हो। <laughs> ये बोलते हैं भी। <clears throat> और विद्या की निवृत्ति नहीं हो पाती है।
इस बात को श्रुति ने छांदोग्य में कहा गया, छांदोग्य में श्रुति। ये देखो, हिरण्य निधि दृष्टान्ताद इदम एवं ही दर्शितम। हिरण्य निधि सोने का खजाना है, सोने का खजाना है। सोने का खजाना है, घर के अंदर गड़ा है मान लीजिए। हाँ, और जो है वो सोने का खजाना है, उनको क्या रोटी मिलेगी? दरिद्रता नहीं जाती, ज्ञान नहीं ना है। उसी जहाँ पर सोने का खजाना है वहाँ पर बैठ करके सो रहा है, बैठा है और चिंतन भी कर रहा है कि है ना सोना कैसे मिल जाएगा हमको। <laughs> है, सोने का चिंतन भी करता है, फिर भी उनको सोना तो मिलता नहीं है ना, ज्ञान नहीं है ना उनको। ठीक है, तो ठीक इसी प्रकार से मान लो ये जो प्रतिबंधक यदि है ना, वेदांत का विचार कर भी लेता हो, फिर भी उसके चित्त में जो ज्ञान अभिव्यक्त नहीं होता है, ये बात यहाँ पर कह रहे हैं। <clears throat> हम्म, इसलिए कहते हैं ना अभी, पठंतु चतुर्वेदान सर्वशास्त्र विशारदा आत्मतत्व न जानन्ति दर्विपाक रसम यथा। हाँ, बड़ा सुंदर प्रवचन आदि भी करता है, कि हम ब्रह्मास्मि का व्याख्यान भी करता है, लेकिन अभी जो प्रतिबंधक है ना, वो प्रतिबंधक यदि है तो ज्ञान नहीं होता है, है? आत्मस्वरूप को नहीं जान पाता है वो। <clears throat> ठीक है, ये कह रहे हैं यहाँ पर भाई देखो थोड़ी टीका है। अतएव कहा ना, श्लोक में जो अतएव कहा, अतएव का अर्थ है प्रतिबंध सद्भावाद एव इत्यर्थ। प्रतिबंधक यदि हो तो ज्ञान नहीं होता है। सति प्रतिबंधे ज्ञानम न उदेति इति एतत्। इसमें दृष्टांत है छांदोग्य का, टीका पढ़ रहा हूँ। तद यथा हिरण्यनिधिं निहितम अक्षेत्रज्ञः उपरि उपरि संचरन्तो न विन्देयुर् एवमेव इमाः सर्वाः प्रजाः अहरहर्ब्रह्मलोकं गच्छन्ति गच्छन्त्य एतं ब्रह्मलोकं न विन्दन्ति अनृतेन हि प्रत्युढाः इति अनया श्रुत्या प्रदर्शितम। ये श्लोक में आया ना दर्शितम, उसका कह रहे हैं यहाँ पर।
तद यथा दृष्टांत है। अपना स्वरूप ब्रह्म है, ठीक है, मेरा स्वरूप ब्रह्म ये तो ज्ञान नहीं हो पाता है ना सुषुप्ति काल में। सुषुप्ति काल में जीव परमात्मा से एक तो होता है, फिर भी मेरा स्वरूप ब्रह्म है ये ज्ञान नहीं हो पाता है। इसमें दृष्टांत है यथा हिरण्यनिधिम निहितम। <laughs> खजाना रखा है, सोने का खजाना, और इसके अंदर सोने का खजाना है ऐसा ज्ञान उनको नहीं है, अक्षेत्र ज्ञान। और उसके ऊपर वो चल रहा है, घूम रहा है, बैठ रहा है, है ना, उस खजाना के ऊपर, फिर भी ना बिंदयो हो, फिर भी नहीं जानता है कि इसके अंदर सोने का खजाना है। <clears throat> ये तात्पर्य है। एवं एव इमा सर्वा प्रजा, प्रजा मतलब जीव, अहरहर ब्रह्मलोकम गच्छन्ति। आप प्रत्येक दिन जो है ना सोने का खजाना में जाते हो। सोने का खजाना मतलब क्या? आनंद घन। आनंद घन तो परब्रह्म है, है ना, परब्रह्म है आनंद घन, वही यहाँ पर ब्रह्मलोकम, ब्रह्म एव लोकः इति ब्रह्मलोकः, है ना, द्वितीयांत है ब्रह्मलोकम। ब्रह्मरूप जो लोक है <clears throat> वहाँ पर तो प्राप्त उसके साथ एक तो होते हैं, गच्छन्ति मतलब एक तो होते हैं, है ना, गच्छन्त्य बहुवचन यहाँ पर, गच्छन्त्य प्रजा स्त्रीलिंग है। <clears throat> लेकिन एतम ब्रह्मलोकम न जानती, ये ब्रह्मलोक ये स्वरूप है मेरा, ये नहीं जानते हैं वो, है ना। क्यों नहीं जानते हैं भी? अनृतेन ही प्रत्युढ़ा, क्योंकि अनृत है यहाँ पर अज्ञान, अज्ञान से वो ढका है ना। सुषुप्ति में देखो विक्षेप न होने पर भी आवरण तो है, आवरण रूपी अविद्या है वहाँ पर सुषुप्ति में, है ना। इसलिए आवरण के कारण अपने स्वरूप को नहीं जान पाते, और ज्ञान का साधन भी नहीं है सुषुप्ति में। ये श्रुति के द्वारा देखा गया है। तो श्रुति प्रमाण है कि प्रतिबंधक तो होते हैं। उसके बाद देखो 41 में, तो तीनों प्रतिबंधक कैसे हैं? ढका हुआ है और ढका हुआ है, ढका हुआ है, है ना। हम्म। प्रत्युढ़ाहा बड़ा ढका हुआ है, ठीक है। चलो, ननो अतीतस्य, पहले देखो ग्रंथकार अतीत प्रतिबंधक को कह रहे हैं। हाँ, भूत प्रतिबंधक को बताना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि वर्तमान प्रतिबंधक को सब लोग जानते हैं प्रतिबंधक। नदी का बाँध है, कोई दीवार है तो वहाँ पर क्या है, उस तरफ़ नहीं दिखता है। समझ में ना? तो मान लीजिए कि नहीं, यहाँ पर दस साल पहले बाँध था अथवा आगे बाँध होगा, ये बात सबको समझ में नहीं आती ना। सामने जो प्रतिबंधक दिख रहा है, वर्तमान प्रतिबंधक, वो तो ठीक है, इसमें किसी प्रकार का संशय नहीं है। पहले यहाँ पर प्रतिबंधक था अथवा आगे प्रतिबंधक होगा, ये सबको समझ में नहीं आता है। इसलिए यहाँ पर ग्रंथकार अतीत प्रतिबंधक को पहले समझ लेना चाहिए, है ना। <clears throat> बड़ा सुंदर है, कह रहे टीका थोड़ी सी देख लो। ननो अतीतस्य प्रतिबंधकत्व न दृष्टम, ये देखो कह दिया ना, वर्तमान प्रतिबंधक तो समझ में आता है, लेकिन अतीत प्रतिबंधक तो नहीं दिखता कहीं, मतलब नहीं समझ में नहीं आता है। इति आशंक्य, ऐसी आशंका करके कहते हैं नहीं, अतीत प्रतिबंधक भी होता है। देखो भाई, अतीतेनापि महिषी स्नेहेना प्रतिबंधतः भिक्षुस्तत्तम न वेदेति गाथा लोके प्रगीयते। वो बोलते हैं <laughs> यही परमार्थ मार्ग में ज्ञान को प्राप्त करने के लिए अतीत प्रतिबंधक होता है है ना। ओहो, भाई अतीत प्रतिबंधक को बोल रहे हैं, भूत प्रतिबंधक। जैसे मान लीजिए कोई संन्यासी है, वो तो गृहस्थ से आया है मान लो, है ना, गृह संन्यासी का दृष्टांत दिखा रहे हैं यहाँ पर। भिक्षु बोल दिया ना, है, बहुत बड़ा कठिन काम होता है। घर से आकर के ये सन्यास ले, बहुत कठिन काम होता है। <clears throat> इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं कि जो है भाई पहले गृहस्थ था, गृहस्थ में मान लीजिए क्या है, उसके घर में जो बड़ी अच्छी महिषी भैंस थी, भैंस भैंस भी ऐसे नहीं लात मारने वाली हो, दूध देने वाली हो, बड़ी सुंदर हो, है ना, विधि सीधी सीधी हो। <laughs> तो भैंस थी, उनको घास खिला रहा था, दूध दो रहा था, बड़ा स्नेह था उनसे।
तो महिषी स्नेह ना अतीते ना है देखो, अभी तो महिषी नहीं ना है। ना महिषी है, ना महिषी को घास खिला रहा है, ना महिषी दूध दे रही है। <laughs> महिषी के साथ कोई संबंध तो है ही नहीं। लेकिन पहले जो स्नेह था ना, भैंस के प्रति जो स्नेह था, नाम लेते ही महिषी आ जाते थे। ऐसा होता है ना कहीं कहीं। हाँ गौशाला आदि में ऐसे होता है। आवाज़ सुनते ही महिषी दौड़ करके आ जाएगी, गौ भी दौड़ कर आ जाती है। बड़ा प्रेम होता है। और संन्यासी बन गया, ना भैंस है, ना भैंस को ना घास खिला रहा, ना दूध दे रही है। फिर भी जो स्नेह था पहले का, उसका संस्कार पड़ा है ना अभी। <laughs> यही हो गया प्रतिबंधक। यही यहाँ पर कह रहे हैं भैया, देख लो। हम्म। और संन्यासी हो गया, और गुरुजी उसको जो है बार बार वेदांत तक सुना रहे हैं। <laughs> सर्वम खलु इदम ब्रह्म, नेह नानास्ति किंचन, सारा जगत तो मिथ्या है। तो भैंस से अतिरिक्त तो सब कुछ मिथ्या है, ये तो समझ में आता है उनको। <laughs> आया कि नहीं समझ में? एक भैंस तो एक दृष्टांत है, सर्वत्र समझना है। <laughs> मतलब जहाँ पर पहले का स्नेह था ना, <laughs> उसको तो काटा नहीं ना ज्ञान से, विवेक से काटा नहीं अभी तक। इसलिए ये तो समझ में आता है, भैंस से अतिरिक्त सारा पदार्थ मिथ्या है, ये उनको समझ में आ गया। गुरुजी समझाए ना, उनको समझ में आ गया। लेकिन अधिक स्नेह था ना भैंस में, इसलिए भैंस से अतिरिक्त सर्वत्र मिथ्यात्व बुद्धि होने पर भी भैंस में मिथ्यात्व बुद्धि तो नहीं हो पाती ना उनको। <laughs> यही हो गया प्रतिबंध। समझ में है ना? हाँ, यही यहाँ पर कह रहे हैं, जब संन्यासी की ऐसी बात है, बाकी लोगों की बात क्या है? ये गाथा है, ये क्या मुक्त न्याय से बोल रहे भैया। अतीतेनापि महिषी स्नेहना प्रतिबंधतः भिक्षुस तत्व न वेद। ये भिक्षु है यहाँ पर संन्यासी, संन्यासी तत्व को, ब्रह्म को नहीं जान पाता। सारा जगत मिथ्या हो तब तो ब्रह्म निर्विशेष संभव है, ये ज्ञान होगा ना। भैंस में जब सत्यत्व बुद्धि है तो ब्रह्म निर्विशेष कैसे होगा? इसलिए तत्व का तत्व को नहीं जान पाता है। भिक्षुस तत्व न वेद इति गाथा, ये गाथा है प्रसिद्धि। लोके प्रगीयते, लोक में, व्यवहार में, मतलब पुराण आदि में ये बात कही गई है, कही जाती है, है ना, ऐसा।
थोड़ी टीका देखो। ये केवल भैंस का दृष्टांत, सर्वत्र समझ लो ऐसा है। <laughs> जहाँ जहाँ पर अत्यंत स्नेह था ना, है ना, उसमें मिथ्या तो बुद्धि नहीं हो पाती है, ऐसा है। <clears throat> इसलिए <laughs> लोग भी कहते हैं, आजकल भी सब कहते महाराज ठीक है, आप जो कह रहे हैं बात तो ठीक है, लेकिन धन के बिना तो काम चलेगा नहीं। <laughs> बोलते कि नहीं, धन के बिना काम कैसे चलेगा? बाकी सब मिथ्या हो भी जाए, लेकिन धन तो चाहिए ना, धन तो सत्य होगा। <laughs> ऐसे बोलते हैं। <clears throat> इसी प्रकार ये एक दृष्टांत हो गया भैंस का। देखो, अयम अर्थ, इस श्लोक का ये अभिप्राय है, कश्चित यति, कोई संन्यासी है, भिक्षु का अर्थ संन्यासी है, पूर्वम ग्राहस्थ्य दशायाम, पहले तो गृहस्थ में दशा में था वो, कस्यामचित महिष्याम, कोई महिषी है, महिषी से यहाँ पर भैंस लेना है, कोई पत्री नहीं यहाँ पर, जो टिप्पणी में दिया है ना, एक नंबर टिप्पणी में, प्राक उपभुक्त राजपत्न्याम इत्यर्थ, वो ठीक नहीं है टिप्पणी, है ना शुक्ला जी, वो भैंस ही ठीक है। हेलो, हाँ नारायण, हाँ वो भी ठीक नहीं है, महिषी के ऊपर तो टिप्पणी है ना, बालिश में जो महिषी शब्द है उसी पर टिप्पणी है, लेकिन महिषी का अर्थ वो नहीं है, महिषी का अर्थ तो भैंस ही है, और टिप्पणी को हटा दीजिएगा। <clears throat> वो वो ठीक नहीं लिखा है, ठीक, चलो तो देखो, कश्चित यति पूर्वं गार्हस्थ्य दशायां कस्यामचित महिष्याम स्नेहम कृत्वा, महिषी के प्रति बड़ा स्नेह किया हो, उसके बाद जो है वो थोड़ा वैराग्य हुआ तो घर छोड़ दिया और क्या, चला गया Haridwar. पश्चात संन्यास अनंतरम संन्यास ले लिया, श्रव संन्यास ले लिया तो क्या करना चाहिए, संन्यास के बाद क्या करना चाहिए, मकान बनाना चाहिए कि क्या करना चाहिए, बोल। हाँ देखो, श्रवणे प्रवृत्तोपि संन्यास्य श्रवणम कुर्यात्, संन्यास लेकर के श्रवण किया जाता है, श्रवण करे, श्रवणम कुर्यात्, है ना। श्रवण को, वेदांत श्रवण को छोड़ करके अन्यत्र लग गया ना, इधर का होगा ना उधर का होगा, बीच में डूब जाएगा वो, <laughs> है ना। शिखा सूत्र परित्यागी वेदांत श्रवणम बिना वर्तमान चित संन्यासी पतत्येव न संशय।
देखो लिखे हैं, श्रवणे प्रवृत्त भी, ये क्या मुक्त न्याय से बोल रहे हैं। जो श्रवण नहीं करता है तो उनका विचार ही ना करो। जो श्रवण कर रहा है उसका विचार हो रहा है यहाँ पर। ध्यान में ना? जो संन्यास लेकर के श्रवण नहीं करता है तो उनका तो विचार ही नहीं यहाँ पर। संन्यास लेने के बाद भी जो श्रवण किया, श्रवण करने पर जो ज्ञान नहीं हो पा रहा है, उसमें क्या प्रतिबंधक है, ये विचार चल रहा है। तो श्रवणे प्रवृत्तोपि, है ना भाई? तेनेव स्नेह न लेकिन स्नेह था ना, पहले का स्नेह था वो महिषी में, भैंस में, आज्ञाकारी दूध देने वाली भैंस में। वो स्नेह के कारण तृतीयांत स्नेह न जनितात यही प्रतिबंधक और क्या है? है ना? प्रतिबंधात, प्रतिबंध से सब पंचमंत, प्रतिबंधात तत्व गुरुणा उपदिष्ट गुरु ने तो उपदेश किया, ब्रह्म का उपदेश किया। उपदिष्टम अपि उपदेश, देखो गुरु से उपदेश सुना हो, ऐसा नहीं कि केवल रिकॉर्डिंग से सुना है, गुरु से सुना है, अपि कह रहे ना देखो। <laughs> गुरु से उपदेश सुनने पर भी न ज्ञातवान तत्व को नहीं जान पाया हो। मतलब सर्वत्र मिथ्यात्व बुद्धि उनकी नहीं हो पाई, ये कहने का मतलब है। जब पहले यदि सत्य तो मिथ्यात्व बुद्धि हाँ है, सर्वत्र मतलब भैंस में भी मिथ्यात्व बुद्धि उनको नहीं हो पाई, ये कहना है। इत्येवं विधा गाथा, इस प्रकार की जो गाथा है, हैं, लोक प्रसिद्धि है, लोके प्रगीयते। <clears throat> उसके बाद देखो पाठ, इसका अर्थ है पुराणादिषु पठ्यते इत्यर्थ। ये न यहाँ पर नहीं चाहिए, न अधिक न गलत छपाए हो, है ना, वो कमा भी नहीं चाहिए, कमा भी काट दो और अभी न भी काट दो, ऐसा नहीं कि पुराणादि में नहीं कहा गया, ऐसा अर्थ नहीं करना है। न पुराणादिषु पठ्यते, ऐसा नहीं यहाँ पर, इसका अर्थ है पुराणादिषु पठ्यते इत्यर्थ। आ रहा समझ में क्या कह रहा हूँ मैं? कमा को भी कैंसिल करो, न को भी कैंसिल करो, ठीक है भाई। हाँ, कुछ लोग परंपरा से नहीं पढ़ते हैं ना, वो जैसा गलत छपा ऐसे अर्थ कर लेते हैं, बोले यार लिखा है तो भाई ऐसा ही अर्थ है, ऐसा नहीं होता है। परंपरा से पढ़ो और युक्ति युक्त भी लगता हो। पुराण आदि में कहा गया है, सुन में ना, पुराण में, इतिहास में, अन्यत्र है ना, सब कहा गया है, ये ये गाथा प्रसिद्धि है, ऐसा है। चलो फोर्टी टू हो गया, फोर्टी टू चलेगा। तर्हि तथाविधस्य तस्य कथम ज्ञान उत्पत्ति। इस प्रकार का साधक है भाई तो उनको ज्ञान कैसे होता है, कैसे हो जाता है? देखो भाई, उपाय है ना, इसलिए तो गुरु के सान्निध्य में रहना पड़ता है। गुरु जी जानते हैं कि इसका स्नेह कहाँ पर है है ना? चित्त एकाग्र नहीं हो पा रहा है, ब्रह्म में मन नहीं लग रहा है उनका। <laughs> लेकिन जो है, ज्ञान तो कराना है कैसे भी। गुरु कृपालु है, दया सिंधु है, वो जानते हैं कि इसका क्या प्रतिबंधक है। स्वयं को नहीं पता लगता है। <laughs> इसलिए जो है गुरु के सान्निध्य में, गुरु के मार्ग निर्देशन में रहना बहुत ज़रूरी है। देखो यही यहाँ पर शिक्षा है ना, बयालीस नंबर में देखो। अनुसृत्य गुरु स्नेहन महिष्याम तत्वमुक्तवान ततो यथावद वेदैश प्रतिबंधस्य संशयात्। देखो बोलते हैं, ये तात्पर्य बतला रहे हैं, गाथा तो बता दिया और तात्पर्य को बतला रहे हैं कि भाई भैंस में स्नेह तो है, तथा विदस्य तस्य का है ना, भैंस में स्नेह करने वाला जो है जति, तथा विदस्य तस्य कस्य है संन्यासी ना, संन्यासी जो महात्मा है उनका बड़ा स्नेह था घर में, गृहस्थ अवस्था में। <laughs> तो स्नेह तो है भैंस में, उसको उससे मन नहीं हट रहा है, तो ऐसा मतलब स्नेह रहते हुए ये कहना चाहते हैं, भैंस में स्नेह रहते हुए उसका कल्याण कैसे करना है, ये कहने का अभिप्राय। ज्ञान की अभिव्यक्ति कैसे होगी उसके चित्त में उस साधक को, ध्यान में ना, तब उत्तर दे रहे, देखो हो जाएगा, गुरुजी सब जानते हैं, उसके पास सब उपाय है। <clears throat> देखो पढ़ लिया क्या श्लोक नहीं पढ़ा? पढ़ लिया ना श्लोक पढ़ा है? नहीं पढ़ा? चलो। अनुसृत्य गुरु स्नेहन महिष्याम तत्त्वमुक्तवान् तथो यथावद् वेदैः प्रतिबंधस्य संशयात्। तो आचार्य समझ गए, उनके आचार्य जिसको आचार्य महापुरुष में शरणापन्न हुआ, श्रद्धा रखता है, ऐसे आचार्य उनके गुरु समझ गए। बाकी चीज में तो उसका राग नहीं है, इधर कहने का मतलब बाकी वस्तु में इनका कोई राग तो नहीं है, है ना? उसमें किसी प्रकार का उनको संशय नहीं है कि संसार मिथ्या है कि मिथ्या नहीं है। लेकिन जब भैंस की बात आती है तो सब गड़बड़ हो जाता है। <laughs> जैसे किसी को भोजन में बड़ा रस हो, सच में ना तो बाकी चीज़ में मिथ्यात्व का निश्चय तो हो जाता है, लेकिन भोजन सामने आ जाता है तो सब गड़बड़ हो जाता है, वेदांत सब भूल जाता है। <laughs> पता है कि नहीं? अभी बताएँगे ना, देखो विषय शक्ति बताएँगे। <laughs> तो ये तो वर्तमान का नहीं है, अतीत का है। ठीक है, पहले का जो संस्कार था ना, भैंस का संस्कार तो वो संस्कार सामने आ जाता है ना, कहने का मतलब वो संस्कार से स्मरण होता है है ना, संस्कार क्या है, अनुभवजन्य स्मृति हेतु भावना संस्कार होता है, और संस्कार मात्रजन्यम ज्ञानम स्मृति, संस्कार से स्मरण हो जाता है, ये उसको भैंस ही सामने आ जाता है। तो भैंस भैंस का जब स्मरण हो जाता है तो तब ज्ञान फिर पलट जाता है। हाँ सारी सारी वस्तु मिथ्या तो हो सकती है, लेकिन भैंस मिथ्या नहीं है, ये कहना चाहते हैं। समझ में ना? इस प्रकार रामकृष्ण परमहंस का भी ये दृष्टांत आता है इसके विषय में, है ना? तो उनके जो गुरु जी आए, वो उनके गुरु जी कौन थे भी? संन्यासी गुरु, संन्यास देने वाले गुरु। हाँ तोतापुरी जी महाराज। उसने जब ब्रह्म चिंतन का करो कहा तो रामकृष्ण परमहंस को सभी में तो आ रहा है, सारा संसार मिथ्या है, लेकिन जब हाँ काली मैया की मूर्ति जब सामने आती है, बोले नहीं ये मिथ्या कैसे होगा, सारा संसार तो मिथ्या हो सकता है, लेकिन काली मैया की मूर्ति कैसे मिथ्या होगी। और गुरु जी समझ गए, है ना, इनकी अत्यंत भक्ति है, समझ में ना, इसलिए उनको विवेक विवेक रूपी ज्ञान से काट दिया उसको। विवेक रूपी तलवार से जब काट दिया, काट दिया मतलब क्या है कि सारा संसार जब मिथ्या है, माया रूप है, तो मूर्ति भी क्या है, ये भी माया रूप है, है कि नहीं। ये सर्वत्र उनको मिथ्यात्व बुद्धि हो गई, साक्षात्कार उनको हो गया। इसी प्रकार यहाँ पर भी कह रहे हैं, देखो <clears throat> ठीक है, अनुसूत्य गुरु स्नेहम, स्नेह के कारण गुरु जी समझ गए, तो महिषी में ब्रह्म तत्व घटा दिया। अरे भाई जो महिषी तुमको स्मरण हो रहा है ना, यही ब्रह्म है, बस, है ना, यही ब्रह्म, यही चिंतन करो तुम, बस। चिंतन करते करते उसको एकाग्र हो गया, समझ में ना, एकाग्र जब हो गया तब उनको फिर ज्ञान हुआ, है ना। ये बोलते हैं यहाँ पर कम से कम ये तो ज्ञान हुआ ना, है ना, कि जो महिषी है यही ब्रह्म है, तो ब्रह्म का चिंतन तो हो गया ना। पहले ब्रह्म का चिंतन नहीं हो रहा था, अब ब्रह्म का चिंतन हो गया, ये बोल रहे हैं यहाँ पर। अनुसूत्य गुरु स्नेह महिष्याम तत्व मुक्तवान ततो यथावत वेद एष। इसलिए वो प्रतिबंध हट गया। प्रतिबंध से संशय, प्रतिबंध का संशय हो जाने पर वही जो है संन्यासी, वो जान लिया, तत्व को जान लिया। यही बोलते हैं भैया, महादेव। टीका थोड़ी सी देखो। गुरु तस्य तत्वोपदेष्टा। तत्व का उपदेष्टा कौन होता है? गुरु होता है। तदीय महिषी स्नेहम अनुसृत्य। तस्यामेव महिष्याम। ये देखो, इसके ऊपर टिप्पणी थी ना। महिषी मतलब वो प्राग उपभुक्त राजपत्न्यम, ऐसा ये अर्थ ठीक नहीं। <coughs> महिषी का अर्थ भैंसी है। तत्तम तत् महिषी उपाधिकम ब्रह्म उक्तवान। अरे महिषी में ब्रह्म का उपदेश किया, मतलब महिषी ब्रह्म है, इसी में ही ब्रह्म का चिंतन करो तुम, ऐसा करो। ततः सोपि महिषी स्नेह लक्षण प्रतिबंधक, ये देखो प्रतिबंधक था ना, महिषी में जो स्नेह रूपी जो प्रतिबंधक था वो प्रतिबंधक हट गया ना, और उसमें तो ब्रह्म का चिंतन किया, समझ में ना, ये कह रहे हैं यहाँ पर। इसलिए गुरु उपदिष्टम तत्वम, क्रम से फिर आपको ज्ञान होगा धीरे धीरे। <clears throat> तत्वम यथावत शास्त्रोक्त प्रकारेण एवं ज्ञातवान, इस प्रक्रिया से धीरे धीरे उनको साक्षात्कार हो गया। पहले मन एकाग्र हुआ, ब्रह्म में मन तो लग गया ना, सच में करते करते फिर उपाधि हट गई। ये कहना चाहता है, पहले प्रतीक में महिषी रूपी प्रतीक में ब्रह्म का चिंतन किया है ना, चिंतन करते करते जो है पहले तो प्रतीक उपासना होगी, फिर संपत उपासना हो गई, करते करते अहंग्रह उपासना हो गई है ना, फिर जब उपाधि का परित्याग कर दिया तो ब्रह्म ही शेष रहेगा, वही मेरा स्वरूप है। ये तात्पर्य इनका। <coughs> फोर्टी थ्री में देखो, एवं अतीत प्रतिबंधम प्रदर्श्य, देखो अतीत प्रतिबंधक को कह दिया, अब वर्तमानम दर्शयति, वर्तमान प्रतिबंध तो जानते ही सब, लेकिन जानने से नहीं होता है, जान करके उसको हटाना पड़ता है, है ना। पहले समझो कि वर्तमान प्रतिबंध कैसे है और उसको हटेगा कैसे, ये सब समझना होता है। <clears throat> प्रतिबंध, ये श्लोक याद जरूर करना चाहिए, इस श्लोक को 43 नंबर श्लोक को चिन्हित करो, जरूर याद रखना चाहिए।
प्रतिबंधो वर्तमानो विषयाशक्तिलक्षणः प्रज्ञामान्द्यन कुतर्कश्च विपर्य दुराग्रह। बड़ा सुंदर कह रहे हैं भाई। वर्तमानो प्रतिबंधो, देखो ये उद्देश्य हो गया, है ना? और विधान करते हैं कि वर्तमान प्रतिबंध कौन है? एक, दो, तीन, चार। चार है। विषयाशक्ति लक्षण एक नंबर हो गया। विषय में आसक्ति, विशेष आसक्ति थी विषयाशक्ति। अरे विषय में बहुत आसक्ति होती ना। <laughs> संन्यासी को तो अन्यत्र स्नेह नहीं था, केवल भैंस में स्नेह था। <laughs> ध्यान में है ना? लेकिन प्राय लोगों तो सभी विषय में स्नेह होता है। पाँच विषय में स्नेह होता है, रूप रस आदि सभी में होता है स्नेह। जब एक विषय में जब स्नेह होने के कारण जब तत्व का साक्षात्कार नहीं हो पा रहा है तो पाँच विषय में हो जाए तो कहना क्या है? <laughs> क्या मुक्त न्याय हो गया कि नहीं हो गया? है ना? <clears throat> तो देखो भाई विषा शक्ति लक्षण, है ना? विषा शक्ति मतलब विषय में जो आसक्ति है, लगाव है मतलब तेरे बिना मैं रह नहीं सकता, बोलते हैं ना आजकल लड़के लड़कियाँ। <laughs> जैसे कि प्राण छूट जाएगा। तो प्राण थोड़ी छूट जाएगा वो <laughs> बताओ। <laughs> तो देखो, <clears throat> इसी प्रकार विषय में अत्यंत जिसकी आसक्ति ये होगी, है ना? हाँ जब चिंतन करने लगता है वेदांत का तो विषय सामने आ जाता है। <laughs> विषय सामने आ जाता है, ठीक है? वेदांत का चिंतन हो रहा है, उधर खुशबू आ गई, भंडारे की खुशबू आ गई, बस मन उधर चला जाता है। <laughs> है कि नहीं? तो ये हो गया प्रतिबंधक, <clears throat> विषाशक्ति एक नंबर हो गया। ये वर्तमान का चल रहा है। दूसरा है प्रतिबंधक प्रज्ञा मांद्यम। प्रज्ञा है यहाँ पर बुद्धि, प्रज्ञा यहाँ पर बुद्धि, बुद्धि में बहुत मंदता है, है ना? हाँ। तो बुद्धिमान व्यक्ति जो होते हैं उसको थोड़ा सा भी इशारा मिल गया तो तुरंत झट से सर्वत्र घटा देगा। एक में घटा दिया गुरु जी ने, सर्वत्र घटा दिया, बस। मृत्तिका इत्यव सत्यम कह दिया तो सर्वत्र घट जाएगा उसको कि कार्य कारण से भिन्न नहीं है, है ना? वाचारंभण विकारनामत्यम मृत्तिका इत्यव सत्यम, वो सर्वत्र घटा देगा वो, है ना? लेकिन जो बुद्धि में मंदता है तो नहीं घटा सकता। गुरु जी ने जितना कहा उतना ही समझेगा वो, अधिक नहीं समझ सकता वो। <laughs> सच में ना? <clears throat> इसलिए वो कह, कहते ना, प्रज्ञा मंदम नहीं। यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा शास्त्रम तस्य करोति किम? लोचनाभ्यां विहीनस्य दर्पणा की दर्पणा किम करिष्यति? ये बताओ। जैसे दर्पण एकदम साफ़ है, एकदम स्वच्छ है, नया दर्पण है, एकदम साफ़ है, लेकिन देखने वाले में यदि चक्षु नहीं तो दर्पण क्या करेगा? दर्पण की क्या गलती है? इस प्रकार से शास्त्र है सामने हाँ और मान लो गुरु भी है, सब है उपलब्ध, लेकिन प्रज्ञा बुद्धि में यदि बहुत मंदता है तो शास्त्र क्या करेंगे, गुरु क्या करेंगे बताओ? कि परमात्मा भी क्या करेंगे? <clears throat> इतना है कि उसके ऊपर हाथ तो रख सकते हैं। <laughs> उसे ज़्यादा तो कर नहीं सकते भैया, और क्या करेंगे? <clears throat> ऐसा है। हम्म। ये दृष्टांत देते हैं, जिसकी बुद्धि तीव्र है, वो तो एक बार एक वस्तु में समझ लिया तो सर्वत्र समझ लेगा वो। दृष्टांत देते हैं, जैसे जल में एक बूंद तेल डाल दिया। जल में एक बूंद तेल डाल दिया तो तेल क्या हो गए? जल के एक भाग में रहेगा तो सर्वत्र रहेगा। क्यों भाई? समझ में आ रहा है? बाल्टी में जल रखा है। बाल्टी में जल रखा है और जल में एक बूंद तेल डाल दिया। वो तेल जल के एक भाग में रहेगा कि सर्वत्र रहेगा, बताओ। पूरे में फैल जाएगा ना भाई शुक्ला जी? नहीं फैलेगा? अच्छा। हाँ ऊपर नीचे नहीं कह रहा हूँ, ऊपर की बात कह रहा हूँ। तेल पूरा आ जाएगा ना कहने का अभिप्राय। तेल तो फैल जाएगा ना। हाँ तेल तेल फैल जाता है ना। तो इसी प्रकार से उत्तम बुद्धि वाला हो, उत्तम अधिकारी हो, उनको ज़्यादा समझाना नहीं पड़ता। एक दृष्टांत समझा दिया तो सर्वत्र घटा लेगा वो। लेकिन मंद बुद्धि वाला जो होता है ना, उनको तो जितना समझाओगे उतना ही समझेगा, अधिक वो अपनी बुद्धि का प्रयोग कर नहीं सकता वो। <laughs> हाँ, ये दृष्टांत देते हैं न्याय के लोग, न्याय लोग दृष्टांत देते हैं <clears throat> कि क्योंकि शास्त्र सो लक्षणावृत्ति से कहता है ना, शास्त्र लक्षणावृत्ति से परब्रह्म का ज्ञान कराता है है ना, शक्ति वृत्ति से तो नहीं, है ना। दृष्टांत देता नैयायिक लोग, जैसे माँ कह दिया बच्चे को, बेटा मैं स्नान करने जा रही हूँ, है ना, देखो खीर बनाकर रखी है, हाँ खीर बना करके चल दिया वो। सरोवर में चला गया, जल लेने के लिए, कुछ करने के लिए चला गई, चली गई माता। और बेटे को बोलते बेटा, कुआ कुआ आएगा तो कुआ से भगा, कुआ को भगाना, कुआ जो है। हाँ हाँ बेटा हाँ हाँ मैया, आप चिंता ना करो, आप जाओ, स्नान करने के लिए जाओ। हाँ कुआ आएगा तो मैं ज़रूर भगाऊँगा। लेकिन बिल्ली आ गई तो? बिल्ली आ गई तो भगाएगा? क्यों? कि नहीं भगाएगा? लेकिन मंदा बुद्धि वाला हो तो नहीं भगाएगा। अब बिल्ली आई और बढ़िया से खा कर चली गई वो। हाँ फिर चौपट कर दिया, बस। और माँ आई हाँ कि बेटा कुआ तो नहीं आया? बोला, नहीं माता जी कुआ आ तो रहा था लेकिन मैंने उनको भगा दिया। लेकिन ये खाली कैसे हुआ ये पात्र? हाँ बोलते बिल्ली आई थी, बिल्ली खाकर चले गए। हे भगवान। <laughs> तो बिल्ली को क्यों नहीं भगाए? बोला, आपने तो नहीं बोला। आपने तो इतना बोला ना कि कोवा आएगा तो काके दधि रक्षता बोलते ना नहीं एक लोग। <laughs> आपने कोवा का नाम लिया, बिल्ली आदि का नाम तो नहीं लिया, है ना? तो ये इसको कहते हैं मंद बुद्धि वाला है। <laughs> भाई कोवा का जो कोवा शब्द वो लाक्षणिक शब्द है। लक्षणावृत्ति से कहा दधि उपघातकत्वेन, दधि को नष्ट करने वाले सर्वत्र लक्षण किया ना, लाक्षणिक शब्द हो गया काक, है ना? कोवा को ही बोध कराएगा, अन्यत्र सर्व को सबको बोध कराएगा। आएगा नहीं समझ में? इसी प्रकार शास्त्र ऐसे ही करता है, एक दृष्टांत दे दे सबको समझ लो, <clears throat> है कि नहीं? लेकिन प्रज्ञा बुद्धि प्रज्ञा प्रज्ञा में यदि मंदता है, उनको जितना कहोगे उतना ही समझेगा वो, उससे अधिक नहीं समझ सकता वो, है ना? इसको कहते हैं प्रज्ञामांद्यम, ठीक है ना? दो न, दो हो गया। तीसरा क्या कह रहे हैं? तीसरा कह रहे हैं कुतर्क। ये बड़ा खतरनाक काम है भैया। देखो ये विषा शक्ति तो हट भी जाएगी, मान लीजिए थोड़ा विचार किया मिथ्यात्व बुद्धि हो जाती है, और प्रज्ञा मानदा भी कोई ज़्यादा खतरनाक नहीं है, है ना? गुरु में यदि अत्यंत श्रद्धा हो तो ज्ञान हो सकता है, लेकिन ये जो दो कह रहे हैं अंतिम में, ये ज़्यादा खतरनाक है, कुतर्क और विपर्य दुराग्रह। और कुतर्क क्या करता है? <clears throat> है? कुतर्क वही होता है, श्रुति का, श्रुति का जो अभिप्राय अर्थ है, श्रुति का जो अर्थ है ना, तो श्रुत्यर्थ को श्रुति के अभिप्राय से, श्रुति के अभिप्राय से विपरीत तरफ जो ले जाता है, विपरीत की ओर ले जाता है, उसका नाम होता है कुतर्क। ध्यान में ना, ऐसा है। <clears throat> हम्म, इसलिए भगवान भाष्यकार कहते हैं दुस्तर्कात् सुविरम्यताम श्रुतिमतस्तर्को अनुसंधीयताम। ये देखो, है ना? इसलिए दुस्तर्क से मतलब कुत्सित तर्क, कुतर्क से हट करके श्रुति जो कहे गई, वो श्रुति के अर्थ को बुद्धि में बैठाने के लिए, है ना, उसके लिए अनुकूल तर्क करो, ऐसा है। जिस बात को श्रुति कह रही है है ना, वही बात श्रुति में, अपनी बुद्धि में कैसे आ जाए, उसके लिए युक्ति सोचो, है ना। लेकिन श्रुति जो कही उसको कहते कैसे हम काट सकते हैं, ये मत सोचो। <laughs> कुछ लोग ऐसे कहते हैं ना, श्रुति जो कहेगी उसको काटने में लगा देंगे बुद्धि को, इसी का नाम होता है कुतर्क, है ना। श्रुति जो कही है वो अपनी बुद्धि में कैसे बैठेगी, सुस्थिर कैसे होगी, उसके लिए अनुकूल तर्क करना चाहिए, है ना, ऐसा होता है। <clears throat> और ये हो गया कुतर्क। हाँ, ये लिखा नहीं सा तर्केण मतिरापनेया। हाँ, ये कुतर्क के द्वारा तर्क तो चाहिए, है ना, लेकिन कुतर्क से श्रुति अर्थ का निश्चय नहीं होता है। चौथा है विपर्य दुराग्रह। विपर्य होता है विपरीत ज्ञान, है ना। तो विपरीत ज्ञान जो है, मतलब भ्रम ज्ञान, विपरीत ज्ञान है, उसके प्रति दुराग्रह करना, समझ में ना। मतलब विपर्य दुराग्रह इति विपर्य दुराग्रह, ठीक है। जैसे विपरीत ज्ञान हो गया, मान लो मैं करता हूँ, मैं भोगता हूँ, ये होगा विपरीत ज्ञान, ठीक है ना। और जो है शास्त्र कितना भी कह ले, नहीं तुम तो इसके साक्षी हो, तुम तो अकर्ता भोक्ता हो, बोलते हम कैसे, हम क्यों मानेंगे भाई। तो हमको जब नहीं ये ज्ञान हो रहा है कि मैं करता हूँ, मैं भोगता हूँ, अपने में जो कर्तृत्व भोक्तृत्व जो दिख रहा है, हम कैसे मान लेंगे कि मैं अकर्ता हूँ अभोक्ता हूँ? शास्त्र को हम नहीं मान सकते। इसी का नाम होता है दुराग्रह। <laughs> दुराग्रह। जैसे किसी को आजकल कहोगे ना, देखो भाई नशा नहीं करना चाहिए, सिगरेट नहीं पीना चाहिए, कुछ लोग क्या बोलेंगे, अरे सब लोग सारे सिगरेट पीने वाले क्या मर जाते हैं क्या? लोग कितना लोग सिगरेट पीते हैं, एक दो परसेंट में तो कुछ नहीं होते हैं ना। इसी का नाम होता है दुराग्रह होता है। किसी को कहोगे नहीं हनुमान चालीसा का पाठ करो, क्यों? बुद्धि जो है तुम्हारी ठीक रहेगी, बोलते हो तो हनुमान चालीसा तो नहीं पढ़ता है, उनकी बुद्धि तो हमसे अच्छी है। <laughs> इसी का नाम क्या है? दुराग्रह, विपर्य दुराग्रह।
ऐसा होता है। तो कितना हो गए भाई? चार हो गए ना? चार, है ना? पहला क्या है? विषयाशक्ति। दूसरा है कौन? प्रज्ञा मांद्यम। तीसरा कुतर्क। चौथा कौन है? विपर्य दुराग्रह। ये हम्म, कुतर्क और विपर्य दुराग्रह ये अधिक प्रतिबंधक है। ऐसा जनक आदि बुद्धि में मंद थो, मंद वाले तो थे, है ना, लेकिन ये नहीं था। ये तीन दोष उसमें नहीं थे, ना विषयाशक्ति थी, ना प्रज्ञा में मंदता, ये ये ये, ये बोल दिया, ये कुतर्क, ना कुतर्क था ना विपरीत दुराग्रह, है ना, ऐसा होता है। थोड़ी टीका है, इसको कल करते हैं। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते। पूर्ण।